आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं amorphous crystal के बारे में, यह हमारे यूरिन के अंदर आने का कारण क्या होता है। तो चलिए इस वीडियो के अंदर हम पूरी विस्तार से जानने वाले हैं amorphous crystal के बारे में। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फ्री में चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो बात करते हैं amorphous crystal के बारे में। तो दोस्तों, जब किसी भी यूरिन का पीएच अगर सेवन से ज़्यादा जाता है, यानी कि अगर अल्कलाइन होता है, तो उस यूरिन के अंदर amorphous crystal बनना चालू हो जाता है। और जो amorphous crystal होता है दोस्तों, ये हमारे किडनी के अंदर बनता है और फिर उसके बाद से यूरिन के द्वारा पास होता है। लेकिन मेडिकली डायग्नोसिस के आधार पर अगर आप ये देखोगे तो amorphous crystal का आना कुछ ज़्यादा सीरियस नहीं माना जाता है, यानी कि बेसिकली इससे कुछ ज़्यादा नुकसान होने के चांसेस नहीं रहते हैं। लेकिन जब भी अगर आपके यूरिन का पीएच अगर सेवन से ज़्यादा हो तो आपके यूरिन में जो amorphous crystal जो होते हैं वो आपको देखने को मिल सकते हैं। जहाँ तक मार्फोलॉजिकली की बात करेंगे दोस्तों, तो ये आपको यूरिन में वाइट कलर का दिखता है, जैसे कि ये आप पिक में देख सकते हो। और इसके पहले भी मैं बहुत सारे वीडियो चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ कि amorphous crystal जब यूरिन माइक्रोस्कोपी आप करते हो तो कैसे दिखता है, तो ये जाके आप देख सकते हो, वीडियो चैनल पे अवेलेबल है कि कैसे हम पहचान सकते हैं, उसकी रिपोर्टिंग कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें उस पर मौजूद हैं। तो इसके आने के कारण के बारे में जो हम बात करेंगे, क्या कारण ऐसे होते हैं जिसकी वजह से amorphous crystal आपके यूरिन में आ जाता है। तो सबसे पहले कि जो आपका यूरिन का जो पीएच है वो अल्कलाइन अगर बना रहता है, लॉन्ग टाइम तक अगर अल्कलाइन बना रहता है तो उस कंडीशन में हो सकता है। या आप फॉस्फेट युक्त ऐसा डाइट ले रहे हैं या ऐसा खाना खा रहे हैं जिसमें सबसे ज़्यादा फास्फेट हो, यानी कि ज़्यादा ज़्यादा फास्फेट हो, तो आपके यूरिन में जो, जो किडनी में जो फास्फेट होता है वो बनना चालू हो जाता है। या आपको अगर किडनी डिसीज़ हो, हाई टाइम तक अगर किडनी में प्रॉब्लम हो, या हाई टाइम तक आपका पीएच सेवन से ज़्यादा अगर बना रहता है, तो उस कंडीशन में भी जो फास्फेट होता है वो बनना चालू हो जाता है। अब फास्फेट की जो यूरिक एसिड, जो amorphous फास्फेट होता है, वो amorphous फास्फेट की टेस्ट करने के लिए कौन सा जांच की ज़रूरत पड़ती है या पता करने के लिए कौन सी टेस्ट की ज़रूरत पड़ती है, तो उसके लिए आपको यूरिन रूटीन टेस्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। और यूरिन रूटीन में जब आप माइक्रोस्कोपी करोगे तो उसके माध्यम से हम पता कर सकते हैं कि आपके यूरिन में amorphous crystal है कि नहीं है, या अगर आपके यूरिन का पीएच अगर सेवन से ज़्यादा है तो ये चांसेस बने रहेगा कि आपके यूरिन में amorphous crystal आ सकता है या आपकी किडनी में amorphous crystal बनना चालू हो सकता है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना।